वाव लवली ये है मेरा फेस्बुक का आज का प्रवचन प्यूटिफुल संसेट संसेट बहुत पसंद है तुम्हे जी आंद्री मुझे ना संसेट के कलर्स पसंद है दिल वेरी सूधे आपको भी मुझे इसलिए पसंद है क्योंकि थोड़ी देर में ये मुझे मेरे सपनों के नजदीक ले जाएगा सौरी मैं समझी नहीं बेटा हमारी जिंदीकी सपनों और उमीदों के बीची तो जूलती रहती है अरे हाँ वो तुम फेस्बुक के बात कर रही थी न मेरे लिए किसी को डूण दोगी ओके बताएए क्या नाम है साहिल कोली S-A-H-I-R S-W-E ओके ये है ओ साहिल जी और मैं फेस्बुक पे फ्रेंज नहीं है न तो मैं इनका प्रोफाइल पूरी तरह नहीं खोल सकती बात नहीं बेटा ठीक है क्या बात है आउन्टी आप जानती है इनको बेटा है मेरा दूर चला गया मुझसे बहुत दूर बच्चे जब छोटे होते हैं न तो चाहे जितना घुस्सा करें जिद करें माबाप उन्हें मना ही लेते लेकिन जब वही बच्चे बड़े हो जाते हैं तो माबाप की छोटी सी बात पी भी उन्हें घुस्सा आ जाता है और छोड़के चले जाते हैं मेरा साहिल भी मुझे छोड़के चला गया मैंने उसे बहुत ढूणने की कोशिश की जब वो यहां से गया था न तो मेरी बहु प्रेगनेंट थी अब तक तो उसका बच्चा साड़ी तीन साल का हो गया होगा पोता है या पोती मुझे तो ये भी नहीं मालूम रोज यहां आकर बैठ जाती हो और एक कलपना में जीती हो कि मेरा पोता या पोती कैसा दिखता होगा जब तुम से फेस्बुक का नाम सुना न तो सोचा की शायद मेरी कलपना को आकरती मिल जाएगी हर बाकी की जिन्दगी बस उसी सुरत को देखते होगे बिदा तूंगी कमाल है आंटी आपने अपनी जिन्दगी का इतना बड़ा गम इस प्यारी सी मुस्कुराहट के साथ सुना दिया रोते होगे तो सभी आते हैं दुनिया में लेकिन जिन्दगी को उसकुराते हुए जीना सीखना चाहिए चलती हूँ थेंक्य बेटा कितनी अजीब बात है सोशल नेटवरकिंग साइट्स पे हम अपनी जिन्दगी पूरी दुनिया के साथ शेयर कर बैठते हैं पर अपनी इसी जिन्दगी को अपने ही माबाप के साथ शेयर करना ज़रूरी नहीं समझते लव यूर पेरिंस ऑल्वेज टेक केर उट जिस तरह से आपको उनकी जरूरत थी बच्पन में अब उनको आपकी जरूरत है कर दो एंए कर दो है